नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं mOTHER_TERESA चित्र को और उनके आर्टिस्ट MF_HUSSAIN को। दोस्तों, ये आपके समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के चित्र हम पढ़ रहे हैं और इसी क्रम में हम दो चित्रों को इससे पहले पढ़ चुके हैं। समुद्र का मन मर्दन करते प्रभु श्री राम, जिसके आर्टिस्ट थे राजा रवि वर्मा, और दूसरा चित्र है माँ और बच्चा, जिसके आर्टिस्ट थे यामिनी रॉय। इसी क्रम में तीसरा चित्र है आज mOTHER_TERESA और इनके आर्टिस्ट हैं MF_HUSSAIN। तो दोस्तों, अगर आपने इससे पहले वाली वो दो वीडियो नहीं देखी है तो उन दो वीडियो को जरूर देख लें, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुरू करते हैं mOTHER_TERESA चित्र को। सबसे पहले इस चित्र को देख लेते हैं कि ये किस तरह से हमको यहाँ पर दिख रहा है। तो दोस्तों, इस चित्र में हमें दिख रही हैं महिला आकृतियाँ। एक ने सफ़ेद साड़ी पहनी हुई है जिस पे नीले रंग की पट्टी है और दूसरी ने पीले रंग की साड़ी पहनी है जिसकी साड़ी पर भी किनारी है नीले रंग की, और साथ ही साथ एक महिला आकृति को नीचे जमीन पर घुटनों के बल बैठे हुए दिखाया है। जो महिला आकृति है उसमें से एक महिला के दो चेहरे हैं जो बिल्कुल बीच में है। चित्र को लगभग तीन भागों में यहाँ पे चित्रकार ने बनाया है और जो बीच वाली आकृति है उसने एक बड़े से मानव शरीर को, पुरुष आकृति को अपने गोद में लेटा रखा है, जिसका पैर तीसरी महिला आकृति के गोद में भी जा रहा है और उसकी गोद में एक छोटे से बच्चे को यहाँ पर चित्रकार ने चित्रित किया है। यहाँ पर जो तीसरी सबसे छोटी महिला आकृति है उनको उसने शरीर के ऊपरी भाग पर वस्त्र ना पहना करके शरीर के निचले भाग पर हरे रंग का कुछ, अ, कपड़ा पहनाया हुआ है। चित्र में अगर हम देखें तो यहाँ पर बीच वाली महिला आकृति हाथ से कुछ इशारा कर रही है और इधर चित्र में किसी भी महिला के, यानी कि जो दो महिलाएं जो माँ के रूप में यहाँ पे चित्रकार ने दिखाई हैं, क्योंकि जिनके हाथ में एक वयस्क, जिनकी गोद में एक वयस्क पुरुष है और एक छोटा सा शिशु है, उसका चेहरा यहाँ पर चित्रकार ने नहीं दिखाया है। दोस्तों, देख लेते हैं कि इस चित्र के बारे में यहाँ पर क्या डिटेलिंग दी गई है। तो दोस्तों, चित्र का नाम mOTHER_TERESA और चित्रकार हैं MF_HUSSAIN। कैनवास पर बना हुआ है ये चित्र, तेल और एक्रेलिक रंगों के मिश्रण से बना हुआ है और ये चित्र राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में आज की डेट में रखा हुआ है। अगर आप चाहें तो वहाँ पर जाकर आप इस चित्र को देख सकते हैं। आधुनिक काल का दोस्तों ये चित्र है और ये चित्र MF_HUSSAIN ने उन्नीस सौ सेवेंटी नाइन, नाइनटीन सेवेंटी नाइन ईस्वी में बनाया है। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर एक वर्ड नया आया है एक्रेलिक। तो एक्रेलिक मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, ये वाटर कलर का ही एक वर्जन है जिसके अंदर इन रंगों को हम, आ, सफ-, आ, पानी की सहायता से ही कैनवास पर लगाते हैं, लेकिन विशेषता ये होती है कि कुछ समय के बाद ये सूख जाते हैं और इनको हटाया नहीं जाता। वाटर कलर में क्या होता है कि उनको एक बार लगा दिया फिर वो पानी से बह जाते हैं, अगर उस पर दोबारा से पानी पड़ जाए तो वो बह सकता है, सकता क्या है, बह ही जाता है, लेकिन एक्रेलिक कलर में ऐसा नहीं होता। इस चित्र के बारे में हम बताएंगे यहाँ पर तो mother_teresa कैनवास पर बनी हुई एक श्रृंखला है जिसको 1979 में मकबूल फिदा हुसैन, जो कि MF_HUSSAIN का पूरा नाम है, इन्होंने आरंभ की थी। इस चित्र को तेल व एक्रेलिक रंगों के माध्यम से यहाँ पर बनाया गया है। ख्याति प्राप्त इस चित्र में विश्व प्रसिद्ध ममतामयी mother_teresa तथा उनकी संस्थाओं द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण विभिन्न कार्य के रूपों को दर्शाया गया है। नीले बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी को चित्रकार ने इस तरह से विस्तारित किया है कि उसमें धर्म, जाति, नस्ल व रंग भेद जैसी विकृत भावनाओं को चेहरे पर ना ही दिखाया जाए या ना आभास दें। उस साड़ी के एक सिरे द्वारा अनाथ बेघर बच्चों का प्रतिनिधित्व करती एक बालिका को ममतामयी आश्रम प्रदान किया गया है। कौन सी? वो जो हरे कपड़े में हमने एक छोटी सी बच्ची को देखा था। दूसरी ओर एक बीमार को घुटनों पर लेटे हुए दिखाया गया है। एक दाहिना हाथ उसे आशा, धैर्य और हिम्मत में रखने का संकेत देता हुआ प्रतीत होता है। नीले बॉर्डर वाली पीली साड़ी आकृति के साय में एक शिशु का लालन पोषण करती ममतामयी आंचल में जीवन की तमाम खुशियों का सार समेटे हरे रंग की पत्तियों से इस चीज को दिखाया है। इस चित्र में चित्रकार ने तीन चरणों में बांटकर अपनी भावनाओं को अभिव्यक्ति दी है। दोस्तों, ये था इस चित्र के बारे में वो बातें जो हमको मिल जाती हैं नेट पे, गूगल पे और आ, हमारी बुक्स में। अब इस चित्र के बारे में एक ख़ास बात मैं आपको बताने जा रही हूँ जो आपको किसी चित्र में या गूगल पे नहीं मिलेगी। तो ये है एक कहानी जब प्रेस रिपोर्टर ने, जब MF_HUSSAIN ने अपनी mother_teresa इस सीरीज़ को लॉन्च किया तो प्रेस रिपोर्टर ने MF_HUSSAIN से क्वेश्चन पूछा। वो क्वेश्चन ये था कि आपने इस चित्र में जो महिलाएं हैं उनके चेहरे को क्यों नहीं दिखाया है। तो इस पर MF_HUSSAIN का जवाब था कि जब मैं दो साल का था तो मेरी माता गुजर गई थी, उनकी मृत्यु हो गई थी और उस वक्त मैं उस अवस्था में नहीं था कि मैं अपनी माता को देख पाता और पहचान पाता या उनकी स्मृतियों को याद रख पाता। तो इस कारण मैं अपनी माता को नहीं पहचानता हूँ वो कैसी दिखती है, इसलिए मैंने इन महिला आकृतियों को फेस नहीं दिया है। तो ऐसा MF_HUSSAIN का कहना था, जो कि एक बहुत ही संवेदनशील सी बात हमको आज अगर हम सुनते हैं तो लगती है। देख-, देखो दोस्तों, अ, MF_HUSSAIN का जन्म हुआ था 1915 में और जब वो 2 साल के रहे होंगे यानी कि 1917 या 18 में उन्होंने अपनी माँ को खो दिया था और उस वक्त कैमरा भी अस्तित्व में नहीं था, तो वो अपनी माँ को देख ही नहीं पाए, पहचान ही नहीं पाए, महसूस ही नहीं कर पाए और उन्होंने उसी भाव के साथ इस चित्र को चित्रित किया है। अब जान लेते हैं हम MF_HUSSAIN के बारे में। तो MF_HUSSAIN का जन्म हुआ था दोस्तों 1915 में और उनकी मृत्यु हुई है 2011 में। इनका जन्म 1915 में हुआ मध्य प्रदेश के पंधारपुर में, ठीक है। और इन्होंने जो अपनी आरंभिक शिक्षा थी वो इंदौर से ली। J J school of art college में ये मुंबई गए और वहाँ पर इन्होंने कला की परि-, अ, अ, कला की शिक्षा को ग्रहण किया, किंतु परिस्थितिवश इनको, अ, अपनी पढ़ाई को बीच में ही छोड़ना पड़ा। देखिए, अ, ये बचपन से ही चित्रकार बनना चाहते थे और क्योंकि मुस्लिम धर्म में बहुत जल्दी से इस तरह के कार्य करने की परमिशन नहीं दी जाती है, दूसरा ये इन बैकग्राउंड से भी बहुत ज़्यादा गरीब थे, तो इस कारण से इनको चित्रकारी जो सीखनी पड़ी या इन्होंने जो चित्र बनाने शुरू किए वो परिवार को इनको छोड़ना पड़ा। उसके बाद इन्होंने अपना जीवन यापन करने के लिए पोस्टर बनाने शुरू करे जो कि वो सिनेमा जगत से बनाते थे। MF_HUSSAIN के बारे में अगर आपने थोड़ा बहुत, अ, इससे पहले जाना होगा तो इससे पहले चैप्टर है जिसके अंदर हमने पैक ग्रुप के बारे में पढ़ा था, जिसको हम प्रगतिशील ग्रुप भी बोल देते हैं। तो इस ग्रुप से भी मकबूल फिदा हुसैन जुड़े थे। इन्होंने, अ, अम, आपने, अ, सुना होगा कि माधुरी दीक्षित के इन्होंने बहुत सारे चित्र सीरीज़ बनाए हैं। अमृता राव की इन्होंने, अमृता सिंह की इन्होंने बहुत सारी, अ, चित्र बनाए हैं, सीरीज़ बनाई हैं। इसके अलावा इन्होंने फिल्मों के पोस्टर भी बनाए हैं। एक इस इधर ही हम देख रहे हैं कि सुनहरा संसार नामक चित्र जो मुंबई आर्ट सोसाइटी द्वारा 1947 को प्रदर्शित किया गया था। इसके बाद इन्होंने अपने कार्यों की, अ, श्रृंखलाबद्ध, मतलब एक के बाद एक प्रदर्शनियां लगाई, जिससे इनको अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त हो गई। आरंभ में वे वसोली चित्रशैली से प्रभावित थे। इसके चटक व चमकीले रंगों को, अ, इन्होंने अपने चित्रों में प्रयोग किया था। इसके अतिरिक्त इन्होंने रामायण, महाभारत पर बहुत से चित्रों की श्रृंखला बनाई जो कि विश्वविख्यात भी है। हिंसा, अन्याय व निराशा को प्रदर्शित करते इनके चित्र अधिकतर हमें देखने मिलते हैं। mother_teresa चित्र में इन्होंने प्रेम दिखाया है, आशा दिखाई है, करुणा को अभिव्यक्त किया है। जबकि ब्रिटिश राज पर आधारित श्रृंखला जो इन्होंने बनाई है वो व्यंग्यात्मक बोध कराती है, मतलब कहीं ना कहीं मजाक सी उड़ाती प्र-, अ, प्रतीत होती है। इन्होंने खाड़ी युद्ध पर आधारित कुछ प्रसिद्ध चित्र बनाए, जैसे the theatre of the absurds and splash front page इत्यादि।
हुसैन के चित्रों में पिकासो का प्रभाव, ग्रिश व लेयर जैसे यूरोपीय चित्रकारों का प्रभाव हमको देखने मिलता है। साथ ही भारत की बसोली व जैन लघु चित्र शैली का प्रभाव भी यहाँ पर MF_HUSSAIN के चित्रों में हमें देखने को मिल जाता है। हुसैन द्वारा जो चित्र बने हुए हैं वो किसी भी एक शैली से संबंध नहीं रखते, बल्कि उनकी शैली समकालीन है, मतलब समय के साथ उनके चित्रों में बदलाव होता गया है। इनकी जो कला की जड़ें हैं वो अतीत से जुड़ी हुई हैं, परंतु सोच व शैली समकालीन व आधुनिक है, जिसकी मौलिकता साफ झलक पड़ती है। हुसैन के चित्रित कार्यों को भारत सरकार ने पद्मश्री, पद्म भूषण व पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया है। मैसूर विश्वविद्यालय व बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ने उन्हें डीलिट की उपाधि से भी सम्मानित किया है। दोस्तों, ये है MF_HUSSAIN के बारे में वो बातें जो हमें बुक्स में मिलती हैं। अब मैं आपको बताऊंगी MF_HUSSAIN के बारे में वो बातें जो आपको बुक्स में नहीं मिलेंगी। तो सबसे पहले, क्योंकि MF_HUSSAIN बहुत ही गरीब परिवार से संबंध रखते थे और उन्होंने अपनी कला से, अपने टैलेंट से अपने जीवन में बाकी सब चीज़ों को, उपलब्धियों को प्राप्त किया, लेकिन वो कभी भी चप्पल या जूता पैर में नहीं पहनते थे। और ऐसा पूछने का कारण, और वो आ, मतलब प्लेन में भी सफ़र करते थे, तो उनको हर एयर इंडिया ने ये परमिट दिया हुआ था कि वो बिना शूज़ के एयरपोर्ट पर जा सकते हैं, जबकि ऐसा कोई दूसरा नागरिक नहीं कर सकता। और ऐसा उनको छूट इसलिए दी गई थी क्योंकि वो कभी भी चप्पल जूता नहीं पहनते थे, जिसका कारण उन्होंने बताया कि मैं चप्पल जूता पहन लेता हूँ अगर, तो मैं अपने पुराने दिनों को भूल जाऊँगा, तो अपने पुराने दिनों को याद रखने के लिए मैं पैरों में चप्पल जूता नहीं पहनता। इसके अतिरिक्त MF_HUSSAIN का जो लाइफ है वो बहुत से विवादों से घिरी हुई है और उनके जीवन का एक सबसे बड़ा विवाद ये था कि उन्होंने अपने जीवन में भारत में जो आ, माता सरस्वती हैं, हिंदुओं की प्रमुख देवी हैं, ज्ञान की देवी मानी जाती हैं, उनका चित्रण किया और उन्होंने उसको नग्न अवस्था में चित्रित कर दिया। उन्होंने उनको कपड़े नहीं पहनाए। तो इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा विवाद हुआ, हिंदू लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची, उन पर केस किया गया और उन्होंने अपने उस चित्र को वापस लेने से मना कर दिया। तो उसके फलस्वरूप क्या हुआ कि उनको भारत से निकालने का आदेश भारत सरकार ने दे दिया। अब उनको भारत छोड़ना पड़ा। भारत छोड़ने के बाद उन्होंने नागरिकता अपनाई सऊदी अरब कतर की और 2011 में सऊदी अरब कतर में ही उनका निधन हो गया। तो दोस्तों, ये थे MF_HUSSAIN और ये था MF_HUSSAIN का वर्ल्ड फेमस चित्र mOTHER_TERESA। दोस्तों, आशा करती हूँ आपको mOTHER_TERESA चित्र और MF_HUSSAIN के बारे में जानकर अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।